Okay, today we are going to start exercise 3.6। तो देखिए 3.6 में अपने को जो इक्वेशंस गिवन होंगी वो थोड़ी सी अलग फॉर्मेट में होंगी। अगर यहाँ पे आप एग्जांपल 17 देखेंगे तो जो वेरिएबल पार्ट है वो डिनोमिनेटर में है। तो अभी अपन ने जितने भी इक्वेशन की थी उन सब में वेरिएबल पार्ट हमेशा न्यूमरेटर में होता था, तो अपन बड़े इजीली सॉल्व कर पाते थे। तो देखिए इस टाइप की इक्वेशंस को अपन कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए इस इक्वेशन को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, two into one by x, two into one by x लिखूँ या टू बाई एक्स लिखूँ, एक ही बात है, plus three into one by y equals to thirteen. और नीचे वाली इक्वेशन को कैसे लिख दूंगा मैं, five into one by x minus four into one by y equals to minus two. अब देखिए जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है वो कौन से फॉर्मेट की होती है, a x plus b y plus c. तो ये दोनों इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्मेट में नहीं है, तो इनको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लाने के लिए मैं क्या करता हूँ, लेट सपोज कि वन बाई एक्स को तो मैं पी मान लेता हूँ, let one by x will be p, और वन बाई वाई को मैं क्यू मान लेता हूँ। तो अब एक चीज़ देखिए कि अगर मैं इक्वेशन वन और इक्वेशन टू में वन बाई एक्स और वन बाई वाई की वैल्यूज़ रिप्लेस कर दूँ तो ये किस तरह से कन्वर्ट होंगी। इक्वेशन वन तो हो जाएगी two p, one by x की जगह मैंने पी लिख दिया और वन बाई वाई की जगह मैंने क्यू लिख दिया, तो ये हो गया three q equals to thirteen. तो ये इक्वेशन वन मेरी इस तरह से कन्वर्ट हो गई। अब इक्वेशन टू देखिए, five p minus four q equals to minus two. यहाँ पे भी मैंने वन बाई एक्स की जगह पी लिख दिया और वन बाई वाई की जगह क्यू लिख दिया। अब आप इन दोनों इक्वेशंस को ऑब्जर्व करेंगे तो ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट में है, और स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आने के बाद आपको उसको सॉल्व करना आता ही है। आप कोई सा भी मेथड अप्लाई कर सकते हैं, सब्सटीट्यूशन, एलिमिनेशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, जो भी आपके लिए कन्वीनियंट लगे। तो मैं क्या करता हूँ, फर्स्ट वाली इक्वेशन को, ठीक है, इसको बोथ साइड फोर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ और नीचे वाली इक्वेशन में बोथ साइड थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो देखिए इक्वेशन किस तरह से कन्वर्ट होंगी। फोर से मल्टीप्लाई करूँगा तो फोर इंटू टू एट, तो ये हो जाएगा eight p plus four into three twelve, तो ये हो जाएगा twelve q equals to thirteen four ज़ा फिफ्टी टू। और नीचे वाली इक्वेशन को मैंने बोथ साइड थ्री से मल्टीप्लाई किया है, तो देखिए ये कैसे कन्वर्ट होगी। ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा fifteen p minus four into three twelve, यानी माइनस ट्वेल्व क्यू, और थ्री टू ज़ा सिक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्स। क्लियर है? तो अब देखिए इन दोनों इक्वेशंस को मैं ऐड कर दूं तो ट्वेल्व क्यू और माइनस ट्वेल्व क्यू, तो क्यू वाला पार्ट एलिमिनेट हो जाएगा। इसीलिए मैंने इक्वेशन वन को फोर से और इक्वेशन टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया था, क्योंकि मैंने देख लिया था कि क्यू के कोफिशिएंट जो हैं उनके साइन अपोजिट हैं, तो उनको अगर मैग्नीट्यूड में इक्वल कर दिया जाए और इक्वेशन को ऐड कर दिया जाए तो मेरा काम हो जाएगा। तो देखिए एट पी प्लस यहाँ पे फिफ्टीन पी होगा, eight p plus fifteen p कितना आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री पी। अब twelve q minus twelve q, ये तो एलिमिनेट हो गया जीरो, और इक्वल टू के इस तरफ देखिए फिफ्टी टू माइनस सिक्स, ये आपको देगा फोर्टी सिक्स। तो इससे पी की क्या वैल्यू आ जाएगी, p will be forty six divide by twenty three, तो p will be 2। तो मैंने p की वैल्यू निकाल दी। तो अब देखिए अगर q की वैल्यू मुझे निकालनी है तो मैं क्या करता हूँ, p की ये वैल्यू, p की वैल्यू क्या है 2, किसी एक इक्वेशन में रिप्लेस कर देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, इक्वेशन 1 में p की वैल्यू 2 रिप्लेस कर देता हूँ। तो देखिए ये हो जाएगा 2 into two plus three Q equals to thirteen, तो हो गया 4 plus three Q equals to thirteen. अब 4 राइट हैंड साइड जाएगा तो three Q will be thirteen minus four, तो थर्टीन माइनस फोर कितना होता है 9। तो इससे क्यू की क्या वैल्यू आ जाएगी, Q will be 9 divide by 3, तो क्यू विल बी 3। तो मैंने पी और क्यू दोनों की वैल्यू निकाल ली। अब यहाँ पे आइए, देखिए पी की वैल्यू क्या है, 2 है, this means one by x is equals to 2, और क्यू की वैल्यू क्या है, 3 है, this means one by y equals to 3। अब इस वाली इक्वेशन से आप कंक्लूड कर सकते हैं, एक्स को मैं उधर ले जाऊंगा और 2 को मैं इस तरफ ले आऊँगा, तो एक्स की क्या वैल्यू हो जाएगी, x will be one by two. मैंने एक्स की वैल्यू निकाल दी और इसी तरीके से अब यहाँ पे y को राइट हैंड साइड ले जाऊँगा, 3 को लेफ्ट हैंड साइड ले आऊँगा, तो y will be one by three. तो ओरिजिनल क्वेश्चन तो मेरा ये था, इसमें मुझे x और y की वैल्यू निकालनी थी। तो इसकी x और y की वैल्यू निकालने के लिए मैंने सबसे पहले इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट किया, ठीक है, p और q की हेल्प से, और फिर p और q की मैंने वैल्यू निकाली और उसको इस वाले की हेल्प से x और y की वैल्यू निकाल दी। तो x मेरा है वन बाय टू, y मेरा है वन बाय थ्री। तो थोड़ा बहुत आपको क्लियर हुआ होगा और बाकी और क्वेश्चन करेंगे तो उसके साथ और ज़्यादा क्लियर होता चला जाएगा। ओके, अब पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर 18। अब देखिए एग्जाम्पल नंबर 18 में अपने को ये दो इक्वेशंस गिवन है। तो सबसे पहले इनको अगर स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लाना है तो मुझे कुछ एजम्पशंस करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि वेरिएबल पार्ट जो है मेरे पास डिनोमिनेटर में है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में तो अपॉन एक्स था, अब यहाँ पे क्या है अपॉन एक्स माइनस वन और अपॉन वाई माइनस टू। तो देखिए एक्स माइनस वन यहाँ पे भी है, एक्स माइनस वन यहाँ पे भी है, वाई माइनस टू यहाँ पे भी है, वाई माइनस टू यहाँ पे भी है। तो अजम्पशंस किस तरह से होंगे ये देखिए, मैं one upon x minus one इसको तो पी मानता हूँ, क्लियर है, और one upon y minus two इसको मैं क्यू मान लेता हूँ। तो अगर मैं इन अजम्पशंस के साथ इन इक्वेशंस को चेंज करूँगा तो इक्वेशंस देखिए किस तरह से चेंज होगी। इक्वेशन 1 तो क्या हो जाएगी फाइव पी, ठीक है, क्योंकि ये एक्चुअली में क्या है five into one upon x minus one, तो one upon x minus one की जगह मैंने पी लिख दिया, और इसके बाद one upon y minus two ये क्या हो जाएगा क्यू इक्वल्स टू टू। और सेकेंड वाली इक्वेशन देखिए किस तरह से चेंज होगी, Six upon x minus one, ये क्या हो जाएगा? Six p minus three q equals to one. Clear है ये चीज़? अब मुझे कुछ नहीं करना, मेरी इक्वेशन दोनों स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आ चुकी हैं। तो इसके बाद आप जो भी मेथड अप्लाई करेंगे उससे आप पी और क्यू की वैल्यू निकालिए सबसे पहले। तो देखिए, तो मैं ऊपर वाली इक्वेशन को बोथ द साइड थ्री से अगर मल्टीप्लाई कर दूं तो मैं लिखूंगा प्रॉपर स्टेटमेंट multiplying equation one by three both the side. तो देखिए किस तरह से इक्वेशंस कन्वर्ट होंगी। फर्स्ट वाली इक्वेशन को मैं थ्री से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो हो जाएगा fifteen p plus three q equals to six, और नीचे वाली equation as it is six p minus three q equals to one. अब इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता हूँ तो three q minus three q ये तो एलिमिनेट हो जाएगा। तो देखिए fifteen p plus six p ये कितना हो जाएगा? Twenty one p. Three q minus three q ये तो ज़ीरो हो गया, और राइट हैंड साइड में सिक्स प्लस वन सेवन। तो अब देखिए पी की क्या वैल्यू आ जाएगी? पी की वैल्यू आएगी सेवन अपॉन ट्वेंटी वन। तो सेवन अपॉन ट्वेंटी वन क्या होता है? वन बाय थ्री। तो मैंने पी की वैल्यू निकाल दी। अब मुझे क्यू की वैल्यू निकालने के लिए इस पी की वैल्यू को किसी एक इक्वेशन में रिप्लेस करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इक्वेशन टू में रिप्लेस कर देता हूँ। इसको इक्वेशन टू बोलता हूँ, इसको इक्वेशन वन बोलता हूँ। तो अब इक्वेशन टू में अगर मैं पी की ये वैल्यू रिप्लेस करूँगा तो देखिए इक्वेशन टू किस तरह से कन्वर्ट होगी, सिक्स पी। तो पी की जगह मैंने क्या लिख दिया, one by three minus three q equals to one, यानी six into one by three. देखिए थ्री और सिक्स कटेगा तो यहाँ पे आ जाएगा टू, तो इक्वेशन बन जाएगी two minus three q equals to one. अब मैं क्या करता हूँ, माइनस थ्री क्यू को तो राइट हैंड साइड ले जाता हूँ और वन को लेफ्ट हैंड साइड ले आता हूँ। तो ये हो जाएगा two minus one equals to three q. तो इससे थ्री क्यू क्या आ जाएगा, three q equals to one. तो क्यू की क्या वैल्यू आ गई इससे, थ्री राइट हैंड साइड जाएगा तो वन बाय थ्री। तो क्यू की वैल्यू भी मेरे पास वन बाय थ्री आ गई, पी की वैल्यू भी मेरे पास वन बाय थ्री है। तो अब देखिए one upon x minus one मेरा पी है और पी मेरा कितना है, वन बाय थ्री। तो यानी one upon x minus one equals to one by three. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो देखिए थ्री को इधर ले जाएंगे और एक्स माइनस वन को इधर ले जाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, three equals to x minus one. तो minus one left hand side जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा, यानी थ्री प्लस वन, यानी एक्स की क्या वैल्यू आ गई, एक्स विल बी फोर। तो मैंने एक्स की वैल्यू निकाल दी। अब वाई की वैल्यू निकालते हैं। यहाँ पे देखिए one upon y minus two equals to q, और क्यू मेरा क्या है, वन अपॉन थ्री। अब देखिए थ्री इधर जाएगा, वाई माइनस टू इधर जाएगा, यानी three equals to y minus two. अब टू को लेफ्ट हैंड साइड ले जाता हूँ तो यहाँ पे माइनस टू उधर जाएगा प्लस टू हो जाएगा, तो वाई क्या हो जाएगा, three plus two, three plus two कितना होता है, फाइव। तो वाई की वैल्यू क्या आ गई, फाइव आ गई। एक्स की वैल्यू क्या है, फोर है। तो मैंने दोनों वेरिएबल्स की वैल्यू निकाल दी। अब थोड़ा और बेटर क्लियर हुआ होगा। तो ऐसे ही अपन और भी क्वेश्चन करेंगे तो धीरे धीरे कंसेप्ट बिल्ड होता जाएगा। ओके, तो अब पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर 19। एग्जाम्पल नंबर 19 में आपको क्या बोल रहा है, a boat goes 30 kilometres upstream and 44 kilometres downstream in 10 hours. तो देखिए अपस्ट्रीम का मतलब होता है against the flow of water. तो वाटर जिस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है उसके अगेंस्ट आप जाएंगे तो वाटर आपकी स्पीड को कम करेगा। और डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है वाटर के फ्लो के साथ। तो जब आप बोट को वाटर के डायरेक्शन में फ्लो कराएंगे तो वाटर अपनी स्पीड उसमें ऐड करेगा तो आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो देखिए अपने को क्या बोल रहा है, जो बोट है वो 30 किलोमीटर तो अपस्ट्रीम जाती है और 44 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है और टोटल टाइम कितना लेती है, 10 आवर्स का। और सेकंड केस क्या दे रहा है अपने को कि 40 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाती है और 55 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है, कितने टाइम में, 13 आवर्स में। तो ये दो केस दे रखे हैं अपने को और अपने को क्या फाइंड करना है, determine the speed of the stream and that of the boat in still water. तो देखिए मैं स्पीड क्या मान लेता हूँ, x kilometre per hour and y kilometre per hour. तो स्ट्रीम की स्पीड तो क्या है, वाई किलोमीटर पर आवर, और बोट की स्पीड स्टिल वाटर के अंदर एक्स किलोमीटर पर आवर है। तो जब बोट डाउन स्ट्रीम जाएगी तो बोट की स्पीड क्या हो जाएगी, एक्स प्लस वाई। क्यों? क्योंकि स्ट्रीम की, स्ट्रीम मतलब वाटर की स्पीड उस बोट की स्पीड में ऐड हो जाएगी, तो एक्स प्लस वाई उसकी टोटल स्पीड हो जाएगी। बट जब अपस्ट्रीम जाएगी यानी वाटर के अगेंस्ट, तो वाटर उसको पीछे धकेलेगा तो उसकी स्पीड कम होगी, तो बोट की स्पीड में से अपन वाटर की स्पीड माइनस कर देंगे, तो ये स्पीड क्या जाएगी, एक्स माइनस वाई। तो अपस्ट्रीम की speed x minus y, downstream की स्पीड एक्स प्लस वाई। उसके बाद अपन क्या यूज़ करेंगे, फॉर्मूला यूज़ करेंगे, time equal to distance upon speed. Distance को अगर स्पीड से डिवाइड कर दें तो आपको कितना टाइम लगा वो मिल जाता है। तो एक चीज़ बताइए, फर्स्ट वाले केस में मैं अपस्ट्रीम जाता हूँ, कितना जाता हूँ, 30 किलोमीटर्स। तो 30 किलोमीटर्स अपस्ट्रीम मतलब स्पीड कौन सी यूज़ हो रही है, एक्स माइनस वाई वाली। तो 30 तो क्या हो गया डिस्टेंस, और एक्स माइनस वाई क्या हो गया स्पीड। तो 30 divide by x minus y, ये आपको क्या देगा, टाइम देगा। टाइम किस चीज़ का, जो मुझे अपस्ट्रीम जाने में लगा। तो ये हो गया मेरा टी वन। अब मैं डाउन स्ट्रीम कितना जाता हूँ, 44 किलोमीटर जाता हूँ, ठीक है। और डाउन स्ट्रीम की स्पीड कितनी है मेरी, एक्स प्लस वाई। तो 44 डिवाइड बाय एक्स प्लस वाई, तो ये टाइम देगा मुझे डाउन स्ट्रीम का, तो इसको मैं बोल देता हूँ टी टू। क्लियर है। अब मुझे मालूम है फर्स्ट वाले केस में, अब मुझे मालूम है फर्स्ट वाले केस में जो मुझे टोटल टाइम लगा था वो, वो 10 आवर्स लगा था। तो मैं इन दोनों टाइम्स को, इसको और इसको ऐड कर दूँ तो 10 आना चाहिए। तो देखिए इक्वेशन 1 में मैंने वही किया है, 30 divide by x minus one जो कि मेरा टी वन था, plus forty four divide by x plus one जो कि मेरा टी टू था। इन दोनों को ऐड किया तो इक्वल्स टू 10। तो ये मेरी इक्वेशन 1 बन गई। क्लियर है।
उसके बाद आप सेकेंड इक्वेशन बनाते हैं। सेकेंड सिचुएशन में अपने को दे रखा था 40 kilometre upstream and 55 kilometre downstream और टोटल टाइम 13 आवर्स। तो सेम चीज़ अप्लाई की, देखिए 40 तो मेरा अपस्ट्रीम का डिस्टेंस था, x माइनस वाई मेरी अपस्ट्रीम की स्पीड थी, तो अपस्ट्रीम में मुझे टोटल टाइम कितना लगा, मुझे अपस्ट्रीम में टोटल टाइम ये लगा, और डाउनस्ट्रीम में मेरा डिस्टेंस था 55 और डाउनस्ट्रीम में मेरी स्पीड थी एक्स प्लस वाई, तो डाउनस्ट्रीम में मेरे पास टोटल टाइम ये लगा, और इन दोनों टाइम को ऐड करके मुझे क्या इतना टाइम लगना चाहिए था टोटल 13, तो इक्वल्स टू 13 हो गया। तो इसको मैंने इक्वेशन 2 बोल दिया। अब मेरे पास दो इक्वेशंस आ गई हैं, क्लियर है। इन दो इक्वेशंस को मुझे सॉल्व करना है और एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए यहाँ पे वेरिएबल पार्ट नीचे की तरफ है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, कुछ अजम्पशंस करने पड़ेंगे कि इसको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लाने के लिए। तो अजम्पशंस क्या हैं कि मैं one upon x minus y को तो यू मान लेता हूँ और one upon x plus y को मैं वी मान लेता हूँ। तो इक्वेशंस कैसे कन्वर्ट हो जाएंगी देखिए, तो देखिए फर्स्ट वाली इक्वेशन कैसे कन्वर्ट होगी, thirty upon x minus y, one upon x minus y क्या है यू, तो ये क्या हो जाएगा थर्टी यू और प्लस फोर्टी फोर वी, क्योंकि वी क्या था one upon x plus y equals to ten, वो एज इट इज़ रहेगा। अब सेकंड वाली इक्वेशन देखिए किस तरह से कन्वर्ट होगी, forty upon x minus y तो ये हो गया फोर्टी यू और fifty five upon x plus y तो ये कितना हो जाएगा fifty five v equals to thirteen, वो एज इट इज़ रहेगा। तो मैंने दोनों इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दिया। तो अब यहाँ पे आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज़ करके सॉल्व किया हुआ है, मैं आपको एलिमिनेशन मेथड से इसको सॉल्व करके बता देता हूँ। तो देखिए ये मेरी एक इक्वेशन है, ये मेरी दूसरी इक्वेशन है, मैं इन दोनों को यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने दोनों इक्वेशंस लिख ली। अब मैं क्या करता हूँ, या तो u और या v, इन दोनों में से किसी एक के कोफिशिएंट्स इक्वल कर देता हूँ। तो उसके लिए मुझे देखिए क्या करना पड़ेगा, मैं u के कोफिशिएंट्स इक्वल कर रहा हूँ। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन को मैं 4 से बोथ साइड मल्टीप्लाई करता हूँ और सेकंड वाली इक्वेशन को मैं 3 से बोथ साइड मल्टीप्लाई करता हूँ। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होगी, thirty into four one twenty, तो ये हो जाएगा one twenty u plus forty four into four one seventy six, तो हो जाएगा one seventy six v equals to ten into four forty. तो ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन कन्वर्ट हो गई। अब देखिए सेकंड इक्वेशन कैसे होगी, forty into three one twenty, तो हो जाएगा one twenty u plus fifty five into three, ये आपको क्या देगा वन सिक्सटी फाइव, तो ये हो जाएगा one sixty five v equals to thirteen three ज़ा थर्टी नाइन। अब देखिए यहाँ पे यू के कोफिशिएंट्स इक्वल हैं, तो मैं सेकंड वाली इक्वेशन फर्स्ट वाले में से सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। तो उसके लिए मुझे साइन चेंज करने होंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस, यहाँ पे भी हो जाएगा माइनस और यहाँ पे भी हो जाएगा माइनस। देखिए one twenty u minus one twenty u, ये तो हो गया एलिमिनेट यानी ज़ीरो, और one seventy six v minus one sixty five v, तो ये आपको क्या देगा इलेवन वी।
अब फोर्टी माइनस थर्टी नाइन आपको देगा वन, तो इससे v की क्या वैल्यू आ जाएगी, v will be one upon eleven. तो मैंने v की वैल्यू निकाल दी। अब ये v की वैल्यू मैं क्या करता हूँ, इस वाली इक्वेशन में, इक्वेशन टू में रिप्लेस कर देता हूँ। तो देखिए इक्वेशन टू किस तरह से कन्वर्ट होगी, ये हो जाएगा one twenty u plus one sixty five into one upon eleven equals to thirty nine. तो देखिए इलेवन और वन सिक्सटी फाइव, इलेवन फिफ्टीन ज़ा वन सिक्सटी फाइव होता है, क्लियर है। तो इनको अगर मैं काटूंगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा फिफ्टीन। तो इक्वेशन क्या हो गई, one twenty u plus fifteen equals to thirty nine. तो फिफ्टीन उस तरफ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा one twenty u equals to thirty nine minus fifteen which will be twenty four. तो यू क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा twenty four divide by one twenty. तो देखिए ट्वेंटी फोर फाइव ज़ा वन ट्वेंटी होता है, तो यू की क्या वैल्यू आ जाएगी, u will be one upon five. तो मैंने यू की वैल्यू भी निकाल दी। तो अब यहाँ पे देखिए यू और वी की, ठीक है, इन्होंने क्रॉस मल्टीप्लाई से ये वाली वैल्यू निकाली और अपन ने एलिमिनेशन मेथड से ये वाली वैल्यू निकाली। इसके बाद का आगे का प्रोसेस तो सेम रहेगा दोनों में। कैसे, देखिए यू क्या था, यू था one upon x minus y, ठीक है, और वी क्या था one upon x plus y. तो देखिए one upon x minus y equals to one by five, u की जगह मैंने वन बाई फाइव लिख दिया, और यहाँ पे देखिए one upon x plus y equals to one by eleven equals to v था, तो वी की जगह मैंने वन बाई इलेवन लिख दिया। अब मैंने इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है, तो देखिए फाइव को इधर ले जाऊंगा, इसको इधर ले जाऊंगा, तो इक्वेशन क्या बनेगी मेरे पास, x minus y equals to five, और यहाँ पे इलेवन इधर जाएगा और एक्स प्लस वाई उधर जाएगा, तो इक्वेशन क्या बनेगी, x plus y equals to eleven. तो देखिए मैं दोनों इक्वेशन यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने दोनों इक्वेशन यहाँ पे लिख ली, x minus y equals to five और x plus y equals to eleven. इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता हूँ, तो देखिए ये हो जाएगा टू एक्स और माइनस वाई प्लस वाई वो हो जाएगा एलिमिनेट जीरो, और राइट हैंड साइड में इलेवन प्लस फाइव सिक्सटीन। तो एक्स की क्या वैल्यू आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटीन डिवाइड बाय टू। तो सिक्सटीन डिवाइड बाय टू कितना होता है, एट। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एट। अब मैं क्या करता हूँ, इस एक्स की वैल्यू को किसी एक इक्वेशन में रिप्लेस कर देता हूँ। लेट सपोज फर्स्ट इक्वेशन में, तो ये हो जाएगा eight minus y equals to five, y को इधर ले जाता हूँ, फाइव को इधर ले आता हूँ, तो eight minus five equals to y. तो वाई की क्या वैल्यू आ जाएगी, इससे वाई की वैल्यू आ जाएगी थ्री। तो यहाँ पे आप देखिए x equal to eight, y equals to three. तो एक्स क्या था, एक्स था बोट की speed in the still water, और वाई क्या था, स्पीड ऑफ द स्ट्रीम या फिर speed of the water. Clear है? तो यही अपने को पूछा था, ये अपन ने निकाल दिया। ओके, अब स्टार्ट करते हैं exercise 3.6। पिक करते हैं फर्स्ट पार्ट। तो देखिए फर्स्ट पार्ट में जो अपने को दो इक्वेशंस दी हुई हैं, यहाँ पे तो टू एक्स है बट यहाँ पे थ्री एक्स है, और यहाँ पे वन अपॉन थ्री वाई है, यहाँ पे वन अपॉन टू वाई है।
तो यहाँ पे क्या अजम्पशन लेंगे वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया। कैसे? अगर यहाँ पे टू एक्स है और यहाँ पे भी टू एक्स होता, यहाँ पे थ्री वाई और यहाँ पे भी थ्री वाई होता, तो अपना काम थोड़ा सा ईजी होता। तो इस वाले केस में देखिए अपन इक्वेशन को इस तरह से लिखेंगे, one by two into one by x plus one by three into one by y equals to two, one by three into one by x plus one by two into one by y equals to thirteen by six. तो देखिए अजम्पशन अपना क्या रहेगा, अपन लेंगे वन बाय एक्स को तो पी और वन बाय वाई को क्यू। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होंगी। फर्स्ट वाली इक्वेशन, ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू। तो देखिए फर्स्ट वाली इक्वेशन क्या हो जाएगी, one by two P plus one by three Q equals to two. और सेकेंड वाली इक्वेशन क्या हो जाएगी, one by three P plus one by two Q equals to thirteen by six. अब देखिए मैं क्या करता हूँ, पी का कोफिशिएंट इक्वल बनाने की कोशिश करता हूँ। तो पी का कोफिशिएंट यहाँ पे फर्स्ट वाली इक्वेशन में वन बाय टू है, तो मैं क्या करता हूँ सेकेंड वाली इक्वेशन को तो सिक्स से बोथ साइड मल्टीप्लाई करता हूँ और इस वाली इक्वेशन को मैं फोर से बोथ साइड मल्टीप्लाई करता हूँ। तो देखिए इक्वेशंस कैसे कन्वर्ट होंगी। ये क्या हो जाएगा, four by two, four by two कितना होता है टू, तो ये हो जाएगा two P plus four by three Q equals to four into two eight. अब नीचे वाली इक्वेशन देखिए, सिक्स से दोनों साइड मल्टीप्लाई करना है, तो देखिए सिक्स बाई थ्री कितना हो जाएगा टू, तो हो जाएगा two P plus six by two, तो सिक्स बाई टू आपके पास होता है थ्री, तो ये हो जाएगा three Q equals to thirteen by six into six, तो सिक्स से सिक्स कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थर्टीन। अब देखिए सेकेंड इक्वेशन में फर्स्ट में से सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ तो साइन चेंज हो जाएंगे, ये हो जाएगा माइनस, ये भी हो जाएगा माइनस, ये भी हो जाएगा माइनस। तो देखिए two P minus two P ये तो हो गया जीरो, इधर क्या आएगा four by three Q minus three Q equals to eight minus thirteen, eight minus thirteen आपको क्या देगा माइनस फाइव। तो देखिए यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा थ्री, तो ये क्या हो जाएगा four minus nine into Q equals to minus five. तो देखिए फोर माइनस नाइन क्या आएगा माइनस फाइव, यानी minus five by three Q equals to minus five. अब देखिए थ्री ऊपर की तरफ जाएगा और माइनस फाइव नीचे की तरफ जाएगा, तो इससे क्यू की क्या वैल्यू आ जाएगी, Q will be minus five into three divided by minus five. तो माइनस फाइव से माइनस फाइव गया, तो क्यू की क्या वैल्यू आ गई मेरे पास, क्यू विल बी थ्री। अब मैं क्यू की वैल्यू निकाल चुका हूँ, तो मुझे कुछ नहीं करना, किसी एक इक्वेशन में क्यू की वैल्यू रिप्लेस करनी है और P की वैल्यू निकालनी है तो मैं क्या करता हूँ, सेकेंड इक्वेशन में Q की वैल्यू रिप्लेस कर देता हूँ। इस वाली इक्वेशन में अगर मैं Q की वैल्यू थ्री रिप्लेस करूँगा तो देखिए क्या हो जाएगी, two P plus three Q यानी थ्री इंटू थ्री, क्यू की जगह मैंने थ्री लिख दिया, इक्वल्स टू थर्टीन। तो देखिए two P plus nine equals to thirteen, तो नाइन राइट हैंड साइड जाएगा तो सब्ट्रैक्ट होगा, तो टू पी क्या हो जाएगा, thirteen minus nine, thirteen minus nine यानी फोर, तो पी क्या हो जाएगा, फोर बाय टू। तो इससे पी की क्या वैल्यू आ गई, टू। तो मैंने पी की वैल्यू भी निकाल दी और मैंने क्यू की वैल्यू भी निकाल दी। क्लियर है? तो अब देखिए यहाँ पे one by x equals to P और पी की क्या वैल्यू है, टू, तो ये क्या हो गया, one by x equals to two. तो इससे एक्स की क्या वैल्यू आ जाएगी, x will be one by two. अब नीचे वाली इक्वेशन पे आते हैं, one by y equals to q, तो क्यू की क्या वैल्यू है अपने पास, थ्री, तो one by y equals to three, तो इससे वाई की क्या वैल्यू हो जाएगी, y will be one by three. तो मैंने एक्स की और वाई की दोनों की वैल्यूज़ निकाल दी। ओके, अब पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड पार्ट। अब देखिए सेकंड वाले पार्ट में तो यहाँ पे भी अंडर रूट एक्स है, यहाँ पे भी अंडर रूट एक्स है, और यहाँ पे अंडर रूट वाई है, यहाँ पे भी अंडर रूट वाई है, तो अजम्पशन में कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। One upon under root x को अपन क्या मान लेते हैं, पी मान लेते हैं, और one upon under root y को अपन क्या मान लेते हैं, क्यू मान लेते हैं। तो देखिए इससे इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होगी। तो देखिए फर्स्ट वाली इक्वेशन तो हो जाएगी two P plus three Q equals to two, और सेकंड वाली इक्वेशन क्या हो जाएगी, four P minus nine Q equals to minus one. तो आप ध्यान से देखिए, अगर मैं फर्स्ट वाली इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ बोथ साइड, तो क्यू का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, नाइन क्यू, और नीचे क्या है, माइनस नाइन क्यू। मेरा काम हो जाएगा। मैंने क्या किया, फर्स्ट वाली इक्वेशन को multiplying three both the side. तो देखिए फर्स्ट वाली इक्वेशन किस तरह से कन्वर्ट हो जाएगी, मैं यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ three into two six P, three into three nine Q equals to two into three six. तो ये मेरी इक्वेशन बन गई। अब देखिए इन दोनों इक्वेशन को, ठीक है, ऐड कर देता हूँ। इन दोनों इक्वेशन को ऐड करूँगा तो देखिए six P plus four P ये कितना हो जाएगा, ten P minus nine Q plus nine Q ये तो हो गया ज़ीरो, और माइनस वन प्लस सिक्स ये कितना दे देगा आपको, फाइव। तो देखिए ten P equals to five, तो इससे पी की क्या वैल्यू आ जाएगी, P will be five by ten, तो फाइव बाई टेन कितना होगा, वन बाय टू। तो मैंने पी की वैल्यू निकाल दी। अब मैं क्यू की वैल्यू निकाल देता हूँ। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, पी की ये वैल्यू इक्वेशन वन में पुट कर देता हूँ। तो देखिए टू इंटू पी, तो पी की जगह मैंने लिख दिया one by two plus three Q equals to two. तो देखिए टू से टू गया तो ये क्या हो जाएगा, one plus three Q equals to two. तो देखिए वन को राइट हैंड साइड ले जाते हैं तो ये हो जाएगा three Q equals to two minus one, two minus one कितना होता है, वन। तो क्यू की क्या वैल्यू आ जाएगी, क्यू की वैल्यू आ जाएगी वन बाय थ्री। अब मैंने पी और क्यू दोनों की वैल्यू निकाल दी है, तो मुझे क्या करना है, X और वाई की वैल्यू निकालनी है तो देखिए ये वाला पोर्शन इसको यहाँ पे करते हैं, one upon under root x equals to p, और पी की वैल्यू कितनी है वन बाय टू। तो देखिए इससे क्या हो जाएगा, under root x equals to two. अब under root x equal to two है तो स्क्वेयरिंग बोथ द साइड, तो इधर तो हो जाएगा एक्स, इधर क्या हो जाएगा फोर, तो एक्स की क्या वैल्यू आ गई फोर, और वाई की वैल्यू निकालते हैं। देखिए इधर सॉल्व करते हैं, one upon under root y equals to q, और क्यू मेरा कितना है वन अपॉन थ्री, तो इससे क्या हो जाएगा under root y equals to three, ये इधर जाएगा ये इधर जाएगा, तो स्क्वेयरिंग बोथ द साइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा वाई, और राइट हैंड साइड में क्या आ जाएगा नाइन, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई नाइन। मेक सेंस? ओके, अब पिक करते हैं थर्ड पार्ट। तो देखिए थर्ड वाले पार्ट में आप देखेंगे वाई जो वेरिएबल है वो तो ऑलरेडी न्यूमरेटर में है, अपने पास इशू सिर्फ एक्स का है। तो अपन क्या करेंगे वन बाय एक्स को पी एज्यूम कर लेते हैं, या फिर इस बार क्या करते हैं जेड एज्यूम करते हैं। आप कुछ भी ले सकते हैं, A B C P Q W, ठीक है। तो इस बार मैंने क्या किया वन बाय एक्स को जेड एज्यूम कर लिया। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होंगी। इक्वेशन फर्स्ट वाली क्या हो जाएगी, वन बाय एक्स अगर जेड है तो ये हो जाएगा four z plus three y equals to fourteen, और सेकेंड वाली इक्वेशन क्या हो जाएगी three z minus four y equals to twenty three. अब देखिए वाई के कोफिशिएंट्स के साइन अपोजिट हैं, तो इनका मैग्नीट्यूड इक्वल कर देता हूँ, यानी मैं फर्स्ट वाली इक्वेशन को इसको तो मल्टीप्लाई बाय फोर कर दूँ और सेकंड वाली इक्वेशन को मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है, बोथ साइड। तो ये मल्टीप्लिकेशन जो होगा वो बोथ साइड होगा, तो आप प्रॉपर स्टेटमेंट लिखेंगे, multiplying this equation by four both side, multiplying second equation by three both side, ठीक है। देखिए फर्स्ट वाली इक्वेशन कैसे कन्वर्ट होगी, ये हो जाएगा sixteen z plus four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व वाई, फोर्टीन फोर ज़ा कितना होता है फिफ्टी सिक्स। और सेकंड वाली इक्वेशन देखिए कैसे कन्वर्ट होगी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये हो जाएगा nine z minus four three ज़ा twelve minus twelve y equals to twenty three into three will be sixty nine. अब दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता हूँ, तो देखिए sixteen z plus nine z ये हो गया ट्वेंटी फाइव जेड। अब plus twelve y minus twelve y ये तो ज़ीरो हो जाएगा, और फिफ्टी सिक्स प्लस सिक्सटी नाइन ये आपको क्या देगा वन ट्वेंटी फाइव। तो देखिए जेड की क्या वैल्यू आ जाएगी one twenty five divided by twenty five, तो इससे जेड क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव कितना होता है वन ट्वेंटी फाइव, तो जेड की वैल्यू आ गई फाइव। तो अब मैंने जेड की वैल्यू निकाल दी, तो अब यहाँ पे आइए one by x equals to z, तो वन बाई एक्स क्या है मेरा फाइव, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी इससे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन बाय फाइव। और वाई की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, ये जेड की वैल्यू किसी भी इक्वेशन में रिप्लेस कर दीजिए। तो लेट्स सपोज मैं इक्वेशन सेकंड में रिप्लेस करता हूँ, तो देखिए ये किस तरह से कन्वर्ट होगी, थ्री इंटू जेड, जेड की जगह five minus four y equals to twenty three. तो देखिए fifteen minus Four y equals to twenty three. तो देखिए माइनस फोर वाई उस तरफ जाएगा और ट्वेंटी थ्री को इस तरफ ले आते हैं, तो ये क्या हो जाएगा fifteen minus twenty three equals to four y. अब देखिए फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी थ्री ये आपको क्या देगा minus eight, minus eight equals to four y. तो वाई क्या हो जाएगा इससे माइनस एट बाई फोर, तो वाई की क्या वैल्यू आ गई y equals to minus two. तो एक्स की value one upon five, y की वैल्यू माइनस टू, और यही अपने को निकालना था। ओके, अब भी करते हैं फोर्थ पार्ट। तो अब देखिए दोनों इक्वेशन को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो देखिए यहाँ पे भी एक्स माइनस वन है, यहाँ पे भी एक्स माइनस वन है, यहाँ पे वाई माइनस टू है, यहाँ पे भी वाई माइनस टू है। तो अजम्पशन में थोड़ी सी ईजी हो जाएगा अपने लिए। कैसे, मैं क्या करता हूँ one upon x minus one, ठीक है, इसको तो डब्ल्यू अज्यूम कर लेता हूँ, और one upon y minus two इसको जेड अज्यूम कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होंगी। ये वाली इक्वेशन तो हो जाएगी five w plus z equals to two, और ये सेकेंड वाली इक्वेशन क्या हो जाएगी six w minus three z equals to one. अब आप देखेंगे जेड की जो कोफिशिएंट्स हैं उनके साइन अपोजिट हैं, तो मैग्नीट्यूड इक्वल कर देते हैं। वो कैसे होगा, यहाँ पे नीचे थ्री है, ऊपर वाली इक्वेशन को multiplying three both the side कर दूँ तो मेरा काम हो जाएगा। देखिए इक्वेशंस क्या बनेंगी, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा fifteen w plus three z equals to three two ज़ा सिक्स, और नीचे वाली equation as it is six w minus three z equals to one. अब इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता हूँ, तो देखिए फिफ्टीन प्लस सिक्स आपको देगा ट्वेंटी वन, तो हो जाएगा twenty one w, three z minus three z zero हो जाएगा, और सिक्स प्लस वन सेवन। तो देखिए डब्ल्यू की क्या वैल्यू आ जाएगी सेवन बाय ट्वेंटी वन, तो इससे डब्ल्यू मेरा कितना हो जाएगा वन बाय थ्री। तो मैंने डब्ल्यू की वैल्यू निकाल दी। अब मुझे जेड की वैल्यू निकालनी है, तो ये डब्ल्यू की वैल्यू किसी एक इक्वेशन में रिप्लेस कर दीजिए। तो लेट सपोज इस वाली इक्वेशन में रिप्लेस कर देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा सिक्स डब्ल्यू, डब्ल्यू की जगह one by three minus three z equals to one. तो देखिए six into one by three, ये थ्री और ये सिक्स गया, यहाँ पे आएगा टू, यानी two minus three z equals to one. तो इसको राइट हैंड साइड ले जाता हूँ, इसको लेफ्ट हैंड साइड ले आता हूँ, तो ये हो जाएगा two minus one equals to three z. तो ये क्या हो जाएगा three z equals to one. तो इससे जेड की क्या वैल्यू आ जाएगी, z will be one by three. तो देखिए डब्ल्यू भी वन बाय थ्री आया और जेड भी वन बाय थ्री आया। तो अब एक्स और वाई की वैल्यू निकालते हैं, तो इस तरफ आइए one upon x minus one equals to w, और डब्ल्यू की वैल्यू मेरे पास कितनी है वन बाय थ्री, तो मैंने रिप्लेस कर दी। अब थ्री को इधर और एक्स माइनस वन को इधर ले जाएंगे तो इक्वेशन क्या बनेगी अपनी, इक्वेशन बनेगी अपनी three equals to x minus one. अब वन को इस तरफ ले आते हैं तो माइनस वन है उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो थ्री प्लस वन फोर, यानी x equals to four. तो x की वैल्यू निकाल दी मैंने। अब क्या करते हैं, y की वैल्यू निकालते हैं। तो देखिए one upon y minus two equals to z, और z की वैल्यू भी क्या है, वन बाय थ्री। तो देखिए थ्री इधर जाएगा, y minus two इधर जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, three equals to y minus two, minus two इस तरफ ले जाएंगे तो ये हो जाएगा three plus two equals to y. तो y की क्या वैल्यू आ गई, y की वैल्यू आ गई फाइव। ठीक है, तो दोनों x और y की वैल्यूज़ निकल गई। ओके, अब पिक करते हैं फिफ्थ पार्ट। तो देखिए फिफ्थ पार्ट में ये थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन है। तो देखिए समझिए, जो एक्स वाई है वो दोनों से डिवाइड हो रहा है, तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, seven x divide by x y minus two y divide by x y equals to five. और नीचे वाले इक्वेशन को देखिए, eight x divide by x y plus seven y divide by x y equals to fifteen. तो अब आप ऑब्जर्व करेंगे ये x ये इस x से कटेगा, ये y इस y से कटेगा, और यहाँ पे x इससे कटेगा और यहाँ पे y इससे कटेगा। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होंगी। ये क्या हो जाएगा, seven by y minus two by x equals to five, और नीचे वाली equation eight by y plus seven by x equals to fifteen. अब आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा रिड्यूसिबल वाले फॉर्म में आ चुका है अपना। ठीक है, तो अपन ने इस वाले फॉर्म से रिड्यूसिबल फॉर्म में ले आए। अब अपने को कुछ नहीं करना, अजम्पशन लेंगे। अजम्पशन में अपने को बड़ा क्लियरली दिख रहा है वन अपॉन वाई, ये तो अपन ले लेते हैं z, और वन अपॉन एक्स ये ले लेते हैं अपन w। तो देखिए इस इक्वेशन को इक्वेशन वन बोलता हूँ, इस इक्वेशन को इक्वेशन टू बोलता हूँ। तो आफ्टर अजम्पशन इक्वेशंस देखिए कैसे कन्वर्ट होंगी। तो देखिए ये हो जाएगा seven z minus two w equals to five, और दूसरी वाली इक्वेशन हो जाएगी eight z plus seven w equals to fifteen. तो देखिए ऊपर वाली इक्वेशन को मैं सेवन से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ और नीचे वाली इक्वेशन को टू से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होंगी। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो हो जाएगा forty nine z minus fourteen w equals to seven five ज़ा थर्टी फाइव। और नीचे वाली इक्वेशन कैसे कन्वर्ट होगी, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन जेड, सेवन टू ज़ा fourteen plus fourteen W equals to thirty. ठीक है, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी। अब इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता हूँ, तो minus fourteen W plus fourteen W eliminate हो जाएगा, और forty nine z plus sixteen z ये कितना हो जाएगा आपके पास, sixty five z equals to thirty five plus thirty, ये भी कितना हो गया सिक्सटी फाइव। तो देखिए इससे z की क्या वैल्यू आ जाएगी, z equals to sixty five divide by sixty five, तो वो क्या होगा वन। तो मैंने z की वैल्यू निकाल दी। अब ये z की वैल्यू इस वाली इक्वेशन में रख देते हैं, तो देखिए क्या होगा, सिक्सटीन इंटू जेड यानी सिक्सटीन इंटू वन, तो सिक्सटीन इंटू वन तो सिक्सटीन ही होता है, तो ये हो जाएगा sixteen plus fourteen W equals to thirty. Sixteen को राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो फोर्टीन डब्ल्यू कितना आ जाएगा, thirty minus sixteen, thirty minus sixteen आपको क्या मिलेगा, फोर्टीन। तो डब्ल्यू क्या हो जाएगा, फोर्टीन डिवाइड बाय फोर्टीन, तो वो भी क्या होगा, वन। तो मैंने डब्ल्यू की वैल्यू भी निकाल दी और जेड की वैल्यू भी निकाल दी, और दोनों की वैल्यू क्या आई है, वन। तो देखिए यहाँ पे आइए, one upon y equals to Z, यानी one upon y equals to one, क्योंकि जेड की वैल्यू क्या है, वन, तो इससे वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, वाई विल बी वन। और इस वाले केस में one upon x equals to W, तो डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, वन, तो इससे एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, x will also be one. तो मेरे एक्स और वाई दोनों की वैल्यूज़ वन है। ओके, अब पिक करते हैं सिक्स पार्ट। तो सिक्स पार्ट को देखिए, ये रिड्यूसिबल फॉर्म में नहीं है अभी अपने पास। तो अपन क्या करते हैं, दोनों इक्वेशन को, इक्वेशन वन को dividing both side by x y, ठीक है। तो dividing both side by x y करेंगे तो देखिए क्या होगा, six x divide by x y plus three y divide by x y equals to six x y divide by x y. तो देखिए ये एक्स से एक्स गया, ये वाई से वाई गया, और यहाँ पे एक्स वाई से एक्स वाई गया। तो इक्वेशन क्या बन जाएगी मेरी, six by y plus three by x equals to six. उसी तरह से सेकेंड वाली इक्वेशन को भी divide by x y both the side. तो ये वाली इक्वेशन किस तरह से कन्वर्ट होगी, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ। टू एक्स को एक्स वाई से डिवाइड करेंगे तो एक्स एक्स कट जाएगा, तो ये आ जाएगा टू बाय वाई। और फोर वाई को एक्स वाई से डिवाइड करेंगे तो वाई से वाई कट जाएगा, जो आ जाएगा फोर बाय एक्स। और राइट हैंड साइड में एक्स वाई दोनों ही कट जाएंगे तो ये आ जाएगा फाइव। तो दो इक्वेशंस आ गई मेरे पास। तो देखिए इसको इक्वेशन वन बोलता हूँ, इसको इक्वेशन टू बोलता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, वन बाय वाई को, इसको तो मैं डब्ल्यू मान लेता हूँ, और वन बाय एक्स को इसको मैं जेड मान लेता हूँ। तो देखिए फर्स्ट इक्वेशन किस तरह से कन्वर्ट होगी, ये हो जाएगा six W plus three Z equals to six, और second equation two W plus four Z equals to five. अब मैं क्या करता हूँ, इस नीचे वाली इक्वेशन को, इक्वेशन टू को थ्री से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो देखिए ये इक्वेशन किस तरह से कन्वर्ट हो जाएगी, six W plus four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व जेड इक्वल्स टू फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। और फर्स्ट वाली इक्वेशन तो एज इट इज़ रहेगी, six W plus three Z equals to six. अब मैं क्या करता हूँ, सेकेंड इक्वेशन फर्स्ट में से सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे नेगेटिव साइन, यहाँ पे नेगेटिव साइन, यहाँ पे नेगेटिव साइन। तो देखिए six W minus six W ये तो गया, three Z minus twelve Z ये आपको देगा माइनस नाइन जेड।
और सिक्स माइनस फिफ्टीन ये आपको कितना देगा, ये आपको देगा माइनस नाइन। तो इससे z की क्या वैल्यू आ जाएगी, z की वैल्यू आ जाएगी minus nine divide by minus nine, that will be one. तो z की वैल्यू हो गई मेरे पास वन। अब ये z की वैल्यू इस वाली इक्वेशन में रिप्लेस कर देता हूँ, तो देखिए ये क्या हो जाएगा, six W plus three Z, three Z यानी थ्री इंटू वन, तो थ्री इंटू वन तो क्या होता है, थ्री होता है, तो मैंने थ्री लिख दिया इक्वल्स टू सिक्स। अब इस थ्री को राइट हैंड साइड ले जाता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, six W equals to six minus three, तो सिक्स माइनस थ्री आपको क्या देगा, थ्री, तो इससे डब्ल्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री बाय सिक्स। तो मेरा डब्ल्यू क्या हो जाएगा इससे, W will be one by two. तो देखिए मैंने जेड की वैल्यू भी निकाल ली और डब्ल्यू की वैल्यू भी निकाल ली। अब यहाँ पे आइए, यहाँ पे one by y equals to W है और डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, वन बाय टू। तो देखिए टू इधर गया, वाई इधर गया, तो वाई की क्या वैल्यू आ गई, वाई विल बी टू। और नीचे वाले का देखिए one by x equals to Z, और जेड क्या है वन, तो एक्स को उधर ले जाइए तो एक्स की क्या वैल्यू आ जाएगी, एक्स विल बी वन। तो मैंने एक्स और वाई दोनों की वैल्यू निकाल ली। ओके, अब पिक करते हैं सेवन्थ पार्ट। तो देखिए सेवन पार्ट में यहाँ पे एक्स प्लस वाई है, यहाँ पे भी एक्स प्लस वाई है, यहाँ पे एक्स माइनस वाई है, यहाँ पे भी एक्स माइनस वाई है। तो ये तो थोड़ा सा इजी रहेगा अपने लिए। कैसे, one upon x plus y, इसको तो क्या मानता हूँ मैं, डब्ल्यू मानता हूँ, और one upon x minus y, ठीक है, इसको क्या मान लेता हूँ मैं, जेड मान लेता हूँ। तो लेट्स सी इक्वेशन किस तरह से कन्वर्ट होगी। देखिए फर्स्ट वाली इक्वेशन हो जाएगी ten W plus two Z equals to four, और सेकेंड वाली इक्वेशन हो जाएगी fifteen W minus five Z equals to minus two. तो अब देखिए इस वाली इक्वेशन को तो मैं फाइव से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ और इस वाली इक्वेशन को मैं टू से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होंगी। ये हो जाएगा fifty W plus ten Z equals to twenty, और नीचे वाली इक्वेशन हो जाएगी thirty W minus ten Z equals to minus four. Clear है? इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता हूँ तो ये हो जाएगा eighty W, ten Z minus ten Z ये तो कट गया, और ट्वेंटी माइनस फोर सिक्सटीन, तो डब्ल्यू की क्या वैल्यू आ जाएगी, सिक्सटीन डिवाइड बाय एटी, इससे डब्ल्यू क्या हो जाएगा वन बाय फाइव। तो मैंने डब्ल्यू की वैल्यू निकाल ली। अब मुझे जेड की वैल्यू निकालनी है, तो किसी एक इक्वेशन में डब्ल्यू की वैल्यू रिप्लेस कर देता हूँ। लेट सपोज इस वाली इक्वेशन में रिप्लेस करता हूँ, तो देखिए टेन इंटू डब्ल्यू यानी ten into one by five plus two z equals to four. तो देखिए ये फाइव और ये टेन यहाँ पे गया, ये हो गया टू, तो इक्वेशन हो गई two plus two z equals to four. तो टू को राइट हैंड साइड ले जाएँगे तो two z equals to four minus two, तो टू जेड हो गया आपका इक्वल्स टू टू। जेड की क्या वैल्यू आ गई, two divide by two, two divide by two कितना होता है वन, तो मैंने जेड की वैल्यू भी निकाल दी। तो अब इधर देखिए one upon x plus y equals to w, यानी equals to one upon five, क्योंकि डब्ल्यू की वैल्यू वन अपॉन फाइव है। अब फाइव इधर जाएगा, ये इधर जाएगा, तो इक्वेशन क्या आ जाएगी मेरे पास, x plus y equals to five. ये एक इक्वेशन आ गई। अब नीचे वाले पे आइए, one upon x minus y equals to z, और जेड की क्या वैल्यू है वन, तो इससे इक्वेशन क्या बन जाएगी, x minus y equals to one. तो ये मेरी एक और इक्वेशन आ गई। तो अब देखिए अभी भी मेरे पास एक्स और वाई की वैल्यूज़ नहीं आई है, मुझे ये दो इक्वेशन फर्दर सॉल्व करनी पड़ेगी एक्स और वाई की वैल्यूज़ निकालने के लिए। क्लियर है? तो बाकी का पोर्शन मैं इस रेड बॉक्स में सॉल्व कर देता हूँ। देखिए मैं दोनों इक्वेशंस लिख देता हूँ, x plus y equal to five और x minus y equals to one. इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर लीजिए, तो देखिए ये क्या हो जाएगा, two x y minus y, तो ये तो हो गया जीरो, और इधर फाइव प्लस वन सिक्स। तो देखिए two x equal to six, x क्या हो जाएगा सिक्स बाई टू, तो सिक्स बाई टू कितना होता है थ्री, तो एक्स की वैल्यू आ गई मेरे पास थ्री। अब ये एक्स की वैल्यू किसी एक इक्वेशन में रिप्लेस कर देते हैं, तो लेट सपोज इसमें करते हैं, तो ये हो जाएगा three plus y equals to five, तो वाई क्या हो जाएगा, y will be five minus three, तो वाई की क्या वैल्यू आ गई, वाई विल बी टू। तो मैंने एक्स और वाई की इस तरह से वैल्यूज़ निकाल दी। ठीक है, इक्वेशन मुझे यहाँ पे डबल टाइम सॉल्व करनी पड़ी। अच्छा क्वेश्चन था। ओके, अब पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर वन का लास्ट पार्ट, एट्थ पार्ट। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थ्री एक्स प्लस वाई है, यहाँ पे two into three x plus y है, बट थ्री एक्स वाई अपने पास अवेलेबल है, और सिमिलरली यहाँ पे थ्री एक्स माइनस वन है और यहाँ पे two into three x minus one है। तो देखिए अजम्पशंस किस तरह से होंगे। अपन क्या करेंगे, one upon three x plus y, अपन क्या करेंगे one upon three x plus y, इसको तो डब्ल्यू मानते हैं, और one upon three x minus y इसको जेड मानते हैं। तो देखिए इक्वेशंस किस तरह से कन्वर्ट होंगी। ये वाली इक्वेशन तो हो जाएगी W plus Z equals to three by four, और नीचे वाली इक्वेशन हो जाएगी one upon two W minus one upon two Z equals to minus one by eight. अब देखिए जेड के जो कोफिशिएंट्स हैं उनके साइन अपोजिट हैं, तो मैं क्या करता हूँ इक्वेशन टू को multiplying to both the side कर दूँ, तो देखिए किस तरह से इक्वेशन चेंज होगी। ये हो जाएगी two into one by two, one मिलेगा आपको, तो हो जाएगा डब्ल्यू, और again two into minus one by two minus one मिलेगा, तो हो जाएगा minus Z equals to two into minus one upon eight, ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन फोर। और ऊपर वाली इक्वेशन अपन एज इट इज़ लिख देते हैं, W plus Z equals to three by four. अब इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर लीजिए तो ये क्या हो जाएगा, two W equals to three by four minus one by four. Two W क्या आ जाएगा, एलसीएम ले लीजिए यहाँ पे, एलसीएम आ गया फोर, ऊपर क्या आएगा थ्री माइनस वन, तो थ्री माइनस वन क्या होता है टू, तो ये हो गया टू। तो अब डब्ल्यू क्या हो जाएगा, W will be two upon four into two, ये टू राइट हैंड साइड जाके नीचे शिफ्ट हो गया, इस टू से इस टू को काटा तो मेरे पास डब्ल्यू की क्या वैल्यू आ गई, W will be one by four. अब क्या करते हैं, z की वैल्यू निकालते हैं। तो z की वैल्यू निकालने के लिए इस वाली इक्वेशन में मैं w की वैल्यू रिप्लेस कर देता हूँ। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, w, w की जगह मैं लिखूंगा one by four, one by four plus z equals to three by four. तो देखिए z क्या हो जाएगा, z will be three by four minus one by four. तो three by four minus one by four क्या होगा, एलसीएम लीजिए, ये आएगा फोर, ऊपर क्या आएगा three minus one, that will be two. तो z की इससे क्या वैल्यू आ जाएगी, z will be one by two. तो मैंने z की वैल्यू भी निकाल दी। तो अब देखिए w और z की वैल्यू मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और बाकी पोर्शन में रब कर देता हूँ। तो अब देखिए मैं ये वाला पार्ट सॉल्व करता हूँ, one upon three x plus y equals to W, और w की जगह मैंने लिख दिया वन अपॉन फोर। तो देखिए फोर इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, तो इक्वेशन बन जाएगी मेरी three x plus y equals to four. तो ये मेरी एक इक्वेशन हो गई, ठीक है। एक्स और वाई की वैल्यू निकालने के लिए मुझे डबल टाइम सॉल्व करना पड़ेगा। देखिए कैसे, अब मैं ये वाला पोर्शन सॉल्व करता हूँ। तो देखिए one upon three x minus y equals to z, और जेड की वैल्यू क्या है वन बाई टू। देखिए टू इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, तो इससे इक्वेशन क्या आ जाएगी मेरी, three x minus one equals to two. तो ये मेरी सेकेंड इक्वेशन हो गई। तो मैं क्या करता हूँ, इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देता हूँ। तो देखिए इन दोनों इक्वेशन को ऐड करूँगा तो three x plus three x six x plus y minus y zero और फोर प्लस टू सिक्स। तो इसको सॉल्व करूँगा तो एक्स की क्या वैल्यू आएगी, एक्स की वैल्यू आएगी six by six which is one. तो मैंने एक्स की वैल्यू निकाल दी। अब ये एक्स की वैल्यू मैं इस वाली इक्वेशन में पुट कर देता हूँ, तो थ्री इंटू वन, एक्स की जगह वन लिख दिया, plus y equals to four. तो हो गया three plus y equals to four. तो थ्री को राइट हैंड साइड ले जाते हैं, तो y equals to four minus three. तो y की क्या वैल्यू आ गई, y की वैल्यू भी आ गई वन। ओके, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर वन फिनिश होता है। For word problems we have made a second video as a part two, तो उसके लिए आप वो देख सकते हैं। और सभी से रिक्वेस्ट है कि do practice as much as possible. This is your board year, and for any kind of help please let us know, we will try to help you out. Okay, see you in the next video.
Ramayoh Mentoring, make a difference. Hereby students can contact us for group and individual mentoring session. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.